2022 में जब ChatGPT आया था, तब देख के ऐसा लग रहा था ना कि यहाँ पर Google की Search को यहाँ पे खतरा हो सकता है। यानी कि Google Search का आप यूज कैसे करते थे कि आप जाते थे, आप टाइप करते थे, आपको किसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, फिर अलग अलग Search रिजल्ट थे। लेकिन जब ChatGPT आया तो सारी चीजें बदल गई, सारी की सारी चीजें आपको अपनी आंखों के सामने देखने को मिल रही थी और ट्रूली गेम चेंजर चीज। लेकिन Google को भी पता था आगे चल के ये चीज बहुत ज्यादा खतरनाक हो सकती है और रातों रात Google ने उस जमाने में क्रिएट किया था Google बार्ड, और फिर बाद में इसी बार्ड को उन्होंने कन्वर्ट कर दिया Google Gemini में, जो उनकी यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जिसे उन्होंने इन हाउस डेवलप किया है और हर मामले में ChatGPT से लड़ने के अंदर इसे काम में लिया जाता है। और बात करें जब Google Gemini आज के समय में मोबाइल फोन्स में आना शुरू हुई तो देखे लग रहा है कि काफी इंप्रूव चीज है, specially in the case of Pixel 9। Pixel 9 के अंदर काफी सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फीचर डाले, जिसके अंदर आप स्काई रिप्लेस कर सकते हैं, इमेज एडिट कर सकते हैं और भी ढेर सारी छोटी छोटी चीजें जो फोटोज के अंदर, वीडियोस के अंदर यहाँ पे काम में आ सकती है, जिसका Google पहले भी यूज कर रहा था, लेकिन अब Gemini के साथ चीजें बेटर कर दी है। इवन रियल टाइम में अगर आप अपनी translation करना चाहते हैं वो पॉसिबल है, कॉल स्क्रीनिंग जैसे फीचर्स पॉसिबल है और ये चीज काफी अच्छे तरीके से इवॉल्व करी है। और देखा है तो अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किसी को मोबाइल फोन में यूज करनी है ना, Pixel is the way to go. Pixel के अंदर आपको वो सारी चीजें देखने को मिलेंगी जो इससे पहले आप किसी दूसरे फोन में यूज भी नहीं कर सकते थे। और आईफोन में भी बात करें तो एप्पल इंटेलिजेंस जो आई है ना, वो भी देखा तो बहुत ही ज्यादा भी सरफेस लेवल की, और एप्पल इंटेलिजेंस को पिक्सल का लेवल अचीव करने में बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। यानी कि आईफोन के अंदर आप सीरी वगैरह का यूज कर पाएंगे, एप्पल इंटेलिजेंस अभी आईफोन 16 में आएगा, पुराने मॉडल्स में आएगा भी नहीं, और एप्पल इंटेलिजेंस के सारे फीचर अब अगले साल तक ही यूज कर पाएंगे। इसके साथ ही एप्पल इंटेलिजेंस में काफी सारी चीजें ऐसी होंगी जो एप्पल अपने सर्वर पे प्रोसेस करेगा और एक्स्ट्रा एज लेने के लिए ChatGPT को भी इंटीग्रेट करा है उसने, जिसके अंदर क्या होगा, मोबाइल फोन में जो आप इंफॉर्मेशन जो आप दे रहे हो वो सारी ChatGPT के सर्वर पर भी जाएगी। यानी कहने का मतलब यह है कि कुछ चीजें एप्पल अपने तरफ करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कई सारी चीजों के लिए ChatGPT के ऊपर रिलाई कर रहा है। और एक बात मैंने देखी है कि ChatGPT के ऊपर अगर आप रिलाई यहाँ पे कर रहे हो ना, तो एक इंटरेस्टिंग चीज ये है कि आपको सारा इंफॉर्मेशन कुछ ना कुछ चीजें वहां देनी पड़ेंगी। लेकिन Google ने क्या किया कि अपने पूरे ecosystem के अंदर Gemini AI को इंटीग्रेट किया है और इस तेजी से यहाँ पर डेवलप किया है कि आपको आपकी इंफॉर्मेशन जो रहेगी वो Google के सर्वर्स में रहेगी और वहां पे वो अच्छे तरीके से उसे प्रोसेस कर पाएगा। और पिक्सल डिवाइसेस में खास बात यह कि जो एआई फीचर लाया है वो आप पिक्सल डिवाइस के अंदर ही एंजॉय कर पाएंगे। ये एक डिफरेंस यहाँ पे ऑलरेडी Google ने इधर ले लिया है। लेकिन वही बात करें ओवरऑल तो ChatGPT भी यहाँ पे खाली नहीं बैठने वाला। हाल ही में Search GP{T} नाम से एक ऑल्टरनेटिव उन्होंने बनाया जिसे एक Search इंजन कह सकते हैं। मतलब Google में क्या रहता है, आप क्वेरी लिखते हो फिर आपको Search रिजल्ट देखने को मिलते हैं। Search GP{T} में क्या रहेगा कि आपको डायरेक्ट रिजल्ट मिलेगा, वेबसाइट पे जाएगा, देखेगा क्या क्या चीजें और उसको देख के आपको नेचुरल लैंग्वेज में नॉर्मल ह्यूमन जैसे एक आपको रिजल्ट लाकर देगा। ये काफी हद तक ChatGPT जैसा है, लेकिन इसको Search के साथ इंटीग्रेट करके आपको रिजल्ट बेटर देखने को मिले उस तरीके से इंटीग्रेट किया गया। हाल ही में ये फीचर सब जगह आया नहीं है, लेकिन ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है और कहा जा रहा था कि ये Google Search का किलर हो सकता है। लेकिन Google भी यहाँ पे शांत नहीं बैठने वाली। Google भी अपनी एआई इंटीग्रेशन जो रहता है अपनी Search के अंदर ला रही है, अपने हर एक प्रोडक्ट के अंदर इंटीग्रेट कर रही है। और देखा जाए तो आज के समय में अगर मैं कंपेयर करता हूँ ChatGPT और Google की Gemini को, तो Gemini मेरे को फ्री भी पड़ता है, बेटर रिजल्ट भी देता है, जबकि जीपीटी फोर ओ के लिए मेरे को ज्यादा पैसा भी पे करना पड़ सकता है। हालांकि उसके अंदर आपको वॉइस असिस्टेंट वाली चीजें देखने को मिलती है, लेकिन Google में भी वो पॉसिबल है और Gemini आपको बेटर रिजल्ट यहाँ पर निकालता है और काफी हद तक एक्यूरेट इंफॉर्मेशन भी निकाल कर दे रहा है। और काफी सारे इंटरेस्टिंग फीचर Google वाले उन पर काम कर रहे हैं जो आने वाले फ्यूचर में लोग की लिटरली मदद करेंगे। यानी कि अगर आपको सिर्फ यूट्यूब वीडियो है, कोई मान लो एक घंटे का यूट्यूब वीडियो, आप पूरा वीडियो देखना नहीं चाहते, उसकी समरी लेना चाहते हो, Gemini में जाओ, यूट्यूब लिंक पेस्ट करो और लिख दो कि इस वीडियो को मेरे को समराई करके दे दे। आप इसके अंदर यूट्यूब वीडियो की समरी भी निकाल सकते हो और वो भी गारंटी नहीं कि पहले वो इंग्लिश में वो यूट्यूब वीडियो, वो अगर हिंदी में तब भी उसकी समरी निकाल सकता है। एआई अब उस लेवल पे वहां पे पहुंच गया है। इसके साथ ही बेटर रिजल्ट, बेटर इंफॉर्मेशन और जो एक्यूरेसी वाली प्रॉब्लम थी, जो डेटा और जो फैक्ट्स की प्रॉब्लम थी एआई में कि आपको गलत डेटा दे सकता था, वो सारी चीजें Google की Gemini में बहुत तेजी से यहाँ पे रिड्यूस हुई है। और देख के ऐसा लगता है कि Google वाले धीरे धीरे इन सारी चीजों को पूरे Android के ecosystem में लेके आ रहे हैं। यानी कि ऑलरेडी जो Google का ecosystem में आपको जीमेल, Google शीट्स ये सब देखने को मिलता है, वहां पर तो उसका इंटीग्रेशन हो ही रहा है। लेकिन बिहाइंड द सीन ये लोग क्या करेंगे कि मोबाइल फोन्स के अंदर ज्यादातर तक कैसे पहुंचे, क्योंकि ज्यादातर Android फोन के अंदर आपको कोई भी बड़ा हैवी प्रोसेसर नहीं होगा, एनपीयू नहीं होगा, तो वहां पे ये लोग अपनी ऑनलाइन सर्विसेज के थ्रू वहां तक पहुंचेंगे। जबकि ChatGPT को आपको अलग से डाउनलोड करना पड़ेगा, तो Google के पास एक वो एडवांटेज हो गया। इसके साथ ही Google के पास एक और काफी इंटरेस्टिंग एडवांटेज है, वो ये है कि जो अब जो नए डिवाइसेस आ रहे हैं उनके अंदर पहले से ही वो अपनी Gemini का स्मॉल लैंग्वेज मॉडल होता है, जैसे कि Gemini एलएलएम है तो एक एसएलएम बना के उसे भी वहां पे फिट कर सकते हैं। और आपको बता सकते हो जो एआई वाले टास्क रहते हैं अभी कुछ समय पहले तक बहुत सरफेस लेवल पर थे, Pixel 9 के बाद काफी ज्यादा इंप्रूव हुए और आने वाले समय जब गैलेक्सी एस ट्वेंटी फाइव की लाइनअप आई तब इसके अंदर एक और नया एवोल्यूशन देखने को मिलेगा और Google Gemini के अंदर और नई चीजें देखने को मिलेंगी। और आपको बता सकता हूँ अभी जो फीचर जो केवल पिक्सल फोन्स में देखने को मिलते हैं वो सारी की सारी चीजें आपके उनके दूसरे फोन्स में आएंगी और सिर्फ मोबाइल फोन तक ही चीजें लिमिटेड नहीं होगी, Google के क्रोम ब्राउजर में भी आएगी। इसके साथ ही Google की जितनी भी एप्स होती है वहां पर वो उसे लेकर जाएगा। इसके साथ ही मोबाइल फोन के अलावा टैबलेट और लैपटॉप में भी चीजें देखने को मिलेंगी। इसके साथ ही बात करें तो ChatGPT भी शांत नहीं बैठने वाला। ओपन एआई की ऑलरेडी यहाँ पे पार्टनरशिप माइक्रोसॉफ्ट के साथ है और माइक्रोसॉफ्ट विंडोज अगर आप लोग यूज करते हैं तो वहां पे जो को पायलट है वो ChatGPT से ही पावर्ड है, तो वो भी एक इंटरेस्टिंग चीज है देखने वाली कि वहां पे क्या रहता है। इसके साथ ही एप्पल इंटेलिजेंस के अंदर ChatGPT अपनी जगह बना रहे हैं जिसके अंदर वो मैक ओएस, आईओएस दोनों जगह जाएगा, तो वो एक देखने वाली चीज है। लेकिन अभी भी लिमिटेशन ये है कि एप्पल इंटेलिजेंस पुराने डिवाइसेस तक नहीं है, तो वहां पर एक जो लीड है वो Google यहाँ पर ले सकता है। आने वाले समय में क्या चीजें होंगी, देखो छोटे मोटे क्वेश्चन, छोटे मोटी चीजें जो रहेंगी वो आप आसानी से क्रैक कर पाओगे, आपको ज्यादा इंटरनेट पे विजिट करने की जरूरत नहीं है और आपको आने वाले समय में डेडिकेटेड कोई ऐप भी इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। आप नॉर्मली फोन के साथ कन्वर्स करके एक्यूरेट डेटा यहाँ पे निकाल सकते हैं। इसके साथ ही कोई भी इंफॉर्मेशन है उसकी समरी निकालनी है वो पॉसिबल हो पाएगा, फोटोग्राफी के अंदर एडिटिंग करनी है वो भी, और इवन इमेज जनरेशन होता है ये सब भी मोबाइल के अंदर पॉसिबल हो पाएगा। इवन देखा जाए तो रियल टाइम डेटा की जो चीजें रहती है वो भी आप यहाँ पर देख पाएंगे एआई का यूज करके।
यानी कि आज के समय में कोई इंफॉर्मेशन, कोई काम करना होता है, उसके लिए अगर आपको पांच से छह स्टेप लगते हैं तो वो शायद वन स्टेप में हो जाए कि आपको बस कहना है कि ये काम कर दो, मोबाइल फोन के अंदर वो चीजें प्रोसेस होकर उसके रिजल्ट में वो चीजें देखने को मिलेंगी। इसके साथ ही देखा जाए तो कॉल रिकॉर्डिंग से लेकर समरी करना, टेक्स्ट का translation करना, ये तो बहुत बेसिक चीज है। यहां तक कि लाइव translation हम देख रहे हैं, ट्रांसक्रिप्शन हम देख रहे हैं कि अगर आप कोई मूवी वगैरह देख रहे हैं उसके सबटाइटल्स नहीं तो रियल टाइम में उसे ट्रांसलेट करेगा। लेकिन आने वाले समय में कुछ चीजें बहुत इंटरेस्टिंग हो सकती है, जैसे कि अगर आप एक इंग्लिश फिल्म देख रहे हो उसका हिंदी डब अवेलेबल नहीं है तो आप एक क्लिक करके पूरी फिल्म को रियल टाइम में हिंदी में भी ट्रांसलेट कर पाएंगे। इस टाइप की चीजें भी आने वाले फ्यूचर में आपको देखने को मिलेंगी। इसके साथ ही इमेज जनरेशन तो छोटी सी चीज है कि अभी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन आगे चल के इमेज जनरेशन बहुत एडवांस हो जाएगा और ऐसा लगेगा कि आप कोई भी फोटो कैसे भी खींचे आपको जैसी चाहे वैसा उसका रिजल्ट मिल जाएगा। ये चीजें आपको देखने को मिलेंगी। कैमरा के साथ साथ वीडियो के अंदर भी ये चीजें देखने को मिलेंगी कि वीडियो के अंदर आप वीडियो जनरेट कर पा रहे हैं, उसको एक्सपेंड वगैरह कर पा रहे हैं। यानी कि एआई का जो स्कोप है ना वो इनफाइनाइट और बहुत सारी चीजें की जा सकती है। अभी बहुत बेसिक लेवल पर है, हल्का सा एडवांस लेवल हम धीरे धीरे टच करना शुरू कर रहे हैं। देखने वाली बात है क्या रहता है। Google ने देखा जाए तो बहुत अच्छा काम किया पिछले दो साल के अंदर, जो ChatGPT कॉम्पिटिशन आ रहा था बहुत अच्छे तरीके से हैंडल किया है, वॉर को लूज नहीं करें। अब देखने वाली बात है कि आने वाले समय में यहाँ पे जब ChatGPT अपना Search GP{T} लाएगी, वो अपना सोरा लेकर आने वाली है जिसके अंदर वीडियो क्रिएट हो सकता है और भी ढेर सारी चीजें लाएगी। एप्पल वाले भी खाली नहीं बैठेंगे, वो भी कुछ करेंगे, माइक्रोसॉफ्ट भी कुछ करेगा। तो उसके बाद देखने वाली बात हो कि आने वाले फ्यूचर में इस एआई के अंदर जो जंग चल रही है ना उसके अंदर होता क्या है। यहाँ पे आप लोग एआई का यहाँ पे किस तरीके से यूज करते हो नीचे comment में बता सकते हो। पसंद आए वीडियो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.